यूट्यूब के शिव शक्ती चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप चैनल पर पहली बार आये हैं, तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपकी नॉलेज और मनोरंजन लगतार बढ़ते रहें। तो आईए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, हम अकसर देखते हैं कभी-कभी हमारे जीवन में कुछ समय थोड़ा सा विपरीत चलने लगता है। उसमें हम आर्थिक संकट का सामना करते रहते हैं, जो काम अच्छा करने की सोचते हैं वह या तो रुख जाता है या फिर वह बिगड़ जाता है। और उस दौरान हम ये सोचते रहते हैं कभी तो समय हमारे अनुकूल होगा। हर व्यक्ती अपने जीवन में अच्छे वक्त का इंतजार करता है ताकि उसकी तरक्की होगी, जिदंगी, खुशहाल हो, भाग्य का ऐसा साथ मिले कि हर काम सफल हो, धन दौलत की कोई कमी न हो। जब अच्छा वक्त आने वाला होता है या किस्मत आप पर महरबान होने वाली होती है, तो आपको पहले से ही कुछ संकेत मिलने लगते हैं। जब अच्छा टाइम आता है तो भाग्य सूरज की तरह चमकता है और जीवन में हर खुशी मिलती है। आईए जानते हैं अच्छे वक्त के दस शुभ संकेत एक, यदि आप सुभ सुभ घर से किसी काम से निकले हैं और आपको रास्ते में नए वर और वधु साथ दिखाई देते हैं, तो समझ लीजिए कि आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है, यह अच्छे दिन का शुभ संकेत हो सकता है, ऐसी लोक मान्यता है कि कोई पक्षी किसी व्यक्ती पर वीट करता है तो उसका गुड़लक शुरू हो जाता है, आप यात्रा कर रहे हैं और उस दौरान आपको साप और बंदर दिखाई देते हैं, तो यह अच्छे वक्त का शुभ संकेत है, आपके जीवन का आर्थिक संकट दूर होने वाला है, आपके पास धन का आगमन हो सकता है, इतना ही नहीं, यदि घर में चमगादर का बसेरा होता है, तो इसे भी शुभ माना जाता है, यदि रात के समय में आपको आस्मान में तूटते हुए तारे दिखाई देते हैं, तो तुरं का दिखाई देना शुभ संकेत होता है, भगवान विश्णु ने कच्छप अवतार लिया था, कच्छुआ आपको सपने में दिखाई देता है, तो यह अच्छे भाग्य का संकेत है, बंद किसमत के दर्वाजे जल्द खुल सकते हैं, किसी दिन आप अपने घर के पास या आप देता है, तो उस दिन से आपके अच्छे दिन शुरू हो सकते हैं, मोर का दिखना अच्छा माना जाता है, यदि आपके घर के मुख्य दर्वाजे पर हाथी अपना सूण्ध उठाकर खड़ा हो जाए, तो समझ लेना चाहिए, कि आपके यहां लक्ष्मी का आग्मन हो आपके परिवार के सुख और सम्रिध्धी में बढ़ोत्तरी होने वाली है, हाथी को गणेश जी का प्रतीक मानते हैं। दोस्तों, हम आपके लिए अच्छे से अच्छी जानकारी लाने का प्रयास करते रहते हैं। आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिलता रहे। और जानकारी अच्छी लगते ही वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट करना ना आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हैं।